कब रिलीज हो रही है Mani Ratnam की big budget film P S one? Vikram Vedha के मेकर्स ने शूटिंग लोकेशंस को लेकर क्या सफाई दी है और Upasana Singh ने क्यों छोड़ा the Kapil Sharma show? इन सभी पर बात करेंगे आज के सिनेमा शो में। हेलो, मैं हूं मेघना और आज की बड़ी खबरें शुरू करने से पहले बता दें कि पिछले हफ्ते रिलीज हुई फिल्मों Rocketry The Nambi Effect और राष्ट्र कवच ओम का रिव्यू आप हमारे चैनल पर देख सकते हैं। साथ ही इस हफ्ते का मेरा नाम है कैलेंडर भी चेकआउट करते चलिएगा। आइए अब डालते हैं नजर आज की बड़ी खबरों पर। जेम्स कैमरून की film Avatar the Way of Water से Stephen Lang का न्यू लुक आ गया। इसे एम्पायर मैगजीन ने रिलीज किया है। कुछ ही दिनों पहले मूवी से केट विंसलेट का लुक भी आया था। फिल्म 16 दिसंबर को वर्ल्ड वाइड रिलीज होगी। Animated film Minions the Rise of Gru box office पर कमाल कर रही है। 1 जुलाई को रिलीज हुई इस फिल्म ने अब तक वर्ल्ड वाइड 127 मिलियन डॉलर यानी तकरीबन 1000 करोड़ रुपए कमा लिए हैं। Vijay Deverakonda की पैन इंडिया फिल्म Liger का पोस्टर रिलीज हो गया। धर्मा प्रोडक्शन के बैनर तले बनी इस फिल्म में अनन्या पांडे नजर आएंगी। मूवी में माइक टाइसन का कैमियो रोल भी होगा। Dhanush ने अपनी अगली फिल्म की अनाउंसमेंट कर दी जिसका नाम होगा Captain Miller. ये एक पीरियड ड्रामा फिल्म होगी जिसका टीजर भी रिलीज कर दिया गया। Arun Matheswaran के डायरेक्शन में बन रही इस फिल्म को 3 पार्ट्स में रिलीज किया जाएगा। विक्रम वेधा के हिंदी रीमेक की शूटिंग लोकेशंस को लेकर बहुत सी बातें चल रही थी। कहा जा रहा था कि सैफ और ऋतिक इंडिया में शूटिंग के लिए राजी नहीं हुए, इसलिए फिल्म का बजट काफी बढ़ गया। इसी मुद्दे पर मेकर्स ने सफाई दी और इन खबरों को गलत बताया है। ऑफिशियली स्टेटमेंट में कहा गया कि फिल्म की शूटिंग इंडिया के अलावा यूएई में भी की गई है। रनवे 34 के बाद Ajay Devgn Bholaa फिल्म को डायरेक्ट करेंगे। अजय ने मूवी के प्री प्रोडक्शन पर काम शुरू कर दिया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक इसे 30 मार्च 2023 को रिलीज किया जाएगा। शाहिद कपूर अमृता राव की फिल्म इश्क विश्क का सीक्वल बन रहा है, जिसमें Rohit Saraf, Pashmina Roshan, Naila Grewal और Jibraan Khan दिखेंगे। इसके फर्स्ट शेड्यूल की शूटिंग पूरी हो चुकी है। टोविनो थॉमस और कीर्ति सुरेश की Malayalam Film Vaashi को थिएटर के बाद अब ओटीटी पर रिलीज किया जाएगा। इसे 17 जुलाई से नेटफ्लिक्स पर देख सकेंगे। Mani Ratnam की big budget film P S one से विक्रम का नया लुक आ गया। इसकी release date भी अनाउंस हो गई है। Ponniyin Selvan का फर्स्ट पार्ट 30 सितंबर को रिलीज किया जाएगा। एक्ट्रेस Upasana Singh लंबे वक्त तक the Kapil Sharma show का हिस्सा थी, मगर उन्होंने बीच में ही शो छोड़ दिया। रिसेंटली बॉलीवुड हंगामा को दिए एक इंटरव्यू में उन्होंने शो छोड़ने का रीजन बताया है। उपासना ने कहा कि वो करीब 2 से 2.5 साल तक शो का हिस्सा थी, मगर एक टाइम के बाद उन्हें शो करने में मजा नहीं आ रहा था। कुछ भी ऐसा नया नहीं था जो वो दर्शकों के सामने रख रही हों। जब उन्होंने शो करना शुरू किया था तो सब कुछ बहुत फनी था, मगर बाद में उन्हें जॉब सेटिस्फैक्शन नहीं था, इसलिए उन्होंने ये शो छोड़ दिया। Kapil Sharma इन दिनों अपनी टीम के साथ यूएसए टूर पर हैं। ई टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के एक शो प्रमोटर ने कपिल के खिलाफ मुकदमा दर्ज करवाया है। उनका कहना है कि कपिल ने 6 शहरों में परफॉर्म करने का वादा किया था, मगर उनमें से एक शहर में वो शो के लिए पहुंचे ही नहीं।
सोशल मीडिया पर trolls को जवाब देते हुए Raveena Tandon ने बताया कि मुंबई लोकल में उनके साथ छेड़छाड़ हुआ करती थी। रवीना ने कहा कि उन्होंने भी आम लड़कियों की तरह स्ट्रगल किया है और इस तरह का शारीरिक शोषण झेला है। दरअसल रवीना ने मुंबई के आरे इलाके के जंगल को काटकर वहां मेट्रो लाइन बनाने के फैसले पर अपनी राय दी थी, जिस पर उन्हें ट्रोल किया जाने लगा। रवीना ने कहा कि शहर में डेवलपमेंट का स्वागत है, मगर हमें पर्यावरण और वन्य जीवों की सुरक्षा के साथ ही कट रहे जंगलों के लिए भी जिम्मेदारी लेनी पड़ेगी। आर माधवन की film Rocketry the Nambi Effect की बॉक्स ऑफिस पर रफ्तार थोड़ी धीमी है। मूवी ने तीन दिनों में सिर्फ 8.4 करोड़ रुपए का बिजनेस किया। विराता पर्वम के बाद Sai Pallavi Gargi मूवी में दिखाई देंगी। गौतम रामचंद्रन की लिखी और डायरेक्ट की हुई ये मूवी 15 जुलाई को थिएटर्स में रिलीज होगी। बालिका वधू, कोहेली और श्रीमान पृथ्वीराज जैसी क्लासिक फिल्म बनाने वाले बंगाली डायरेक्टर तरुण मजुमदार का निधन हो गया। वो इक्यानवे साल के थे। उन्हें 1990 में पद्मश्री से सम्मानित किया गया था। तो बस ये थी आज की बड़ी खबरें। अब मुलाकात होगी कल। जुड़े रहिए हमसे। शुक्रिया।
थिएटर और ओटीटी में क्या बढ़िया आया, एक बार रिव्यू तो बताओ।
जानने के लिए लाइक और सब्सक्राइब करें Lallantop Cinema.